समस्ते पुर्जिले के खानपुर धाना शेत्र के नातु द्वारा में दो युवक कर्शव मिलने से इलाके में संसनी, फैलडे, परीजन ने हत्या कर्शव को फैंकने का आरोप लगाया गाउ में तरह तरह की बाते सुनने को मिल रही है, लोगों का कहना है कि सड़क पर गिरने की वज़े से मौत की बात बताईगे, तो कुछ लोगों के द्वारा सड़क दुरखटना में पानी में गिर जाने के मौत की बात बताई जा रही है, अब ये मामला पेजिदा हो गया है इसमें अभी सपष्ट नहीं हो पा रहा है कि आखिर दो युवक की मौत कैसे हुई अभी ये मौत जानश के बाद ही सपष्ट हो पाएगी आखिर मौत की वजब क्या है हत्या है या फिर सड़क दुर खत्मा है बृत युवक की पहचान रोशन पासवान उम्र 24 वर्ष पिता चंद्रभूशन पासवान के रूप में की गई है दूसरे युवक की पहचान सिंदू उर्फ पल्लू उम्र 26 वर्ष पिता सर्जू पासवान दोनों युवक नथ्थु द्वार वाट संख्या चार खानपुर थान शेत्र के रहने वाले बताए जा रहे हैं परिवार की देर रात युवक का शब बरामत होने से शेत्र में लोगों में चर्चा का विशय बना हुआ है कि मौके से शब को जब्त कर पुलिस ने पोस्ट मॉन्टम के लिए समस्तेपुर अस्ताल भेज दिया है समस्तेपुर से स्वदेश्वानी के लिए मरदीप नेरा इंपरसाद की रिपोर्ट जो है उच्वटा सब पुलिया है भावरा उस जब अधा और एक लास नीचे था दूसरा लास उपर से था क्या लगता है तो अभी तो पता नहीं चल पाएगा उपस्टमाटम के बादी पता चलेगा कि हत्या है या एक्षिडेंटल है क्या नहीं हुआ क्या लगते है क्या क इसले घर से निकला है ठीक है हम देखें चार आदमी करने हुए उसमें फूंदेव पासमान था पंकज पासमान था लाली था किसना पासमान था और पंकज का लरकाथ है कि ए अपना च्वाहाई पोखर अदम है तो कोई बाद बीवाद भी कोई लगा कि वह लोग माले हैं अदमी के देखे भाई यह पानी है पूरा इधर फिड़ा हुआ है पोखर जो है राजा जी का स्थान से होखर है ठीक है वहाँ देखे भीगया हुआ है अगर आप इस चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें ताके आने वाली देश विदेश की खबरें आपको मिलती रहे स्वादेश वानी